Original Ayurvedic Solution में आपका स्वागत है Original Ayurvedic Solution एक पहल है परमानन अईरवेदा की जिसके माध्यम से हम आपको गंभीर, गहातक बिमारियों और स्वासिसंबंदी समस्याओं के निदान आप तक पहुँचा पाते हैं हमारा प्रयोजन आईरवेद को अपनाना, सरल और आसान बनाना है जिसके अंतरगती ये पहल है Original Ayurvedic Solution हम यहाँ पर वही उपचार और वही समाधान बताते हैं जो की पूर्ण रूप से प्रमानित होते हैं और जिसे हमारे अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा खरा पाया गया है तो चलिए जानते हैं आज के विशे के बारे में नौजात सिसु बहुत ही प्यारे होते हैं उन्हें देखकर मन हमेशा प्रसन हो जाता है पर घर के बड़े बुजर्ग बच्चों को जादा चूने या चूने से पहले हाँ दोने को बोलते हैं और कभी-कभी हमें उनकी यह बात बिलकुल भी पसंद नहीं आती है हमें लगता है कि वो ऐसा क्यों करते हैं तो चलिए आज मैं आपको बताती हूं कि वो ऐसा क्यों करते हैं क्योंकि नौजाद बच्चों को इस दुनिया में आये वे कुछी दिन हुए होते हैं और उनकी पतिरक्षा शमता बहुत ही कमजोड होती है जिससे वैवातावर्ण में फैले हुए किसी भी प्रकार के किटाणू, वाइरस, फंगस और संक्रमट से आसानी से प्रभावित हो जाते हैं और उन्हें कई स्वाथ समंदी समस्या हो जाती है जरूरी नहीं कि नौजास इसू में होने वाली हर समस्या गंभीर हो पर किसी भी समस्या को कभी नजर अंदस नहीं करना चाहिए और ना ही कभी किसी समस्या के लिए जादा परसान होना चाहिए पस चलिए थे कि सही समय पर सही उपचार किया जाए नमस्कार दोस्तों मैं हिमानसी कुपता एक बार फिर से आप सब का परमानन आयरवेद यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ आज मैं आपको नौजाद बच्चों में होने वाले दाने यानि की एकने या फिंपल के कारण उपचार और लक्षड के बारे में बताऊंगी ताकि आप अपने बच्चे का उपचार सही तरीके से कर सकें तो चलिए सुरुआत करते हैं इसके कारणों से कहा जाता है कि नौजाद बच्चों में दाने ज्यादा गर्मी की वज़ा से भी हो जाते हैं वा उससे उत्पन होने वाले पसीने से इसके अलावा बच्चों में दाने हार्मोंस की कारण भी हो जाते हैं क्योंकि इस उम्र में नौजात सिसो के हार्मोन्स बहुत बदलते हैं इसके अलावा बच्चे की सफाई का ध्यान ना रखना उन्हें ना नहलाना या अलग-अलग लोगों की गोदी में लेने से बच्चे किसी भी प्रकार की संक्रमत से आसानी से प्रभाबित हो जाते हैं और इससे भी उन्हें दाने हो जाते हैं इसके अलावा नौजात सिसो में दाने ऐलर्जी की वज़ा से भी हो सकते हैं ज्यादा तर यह मा के खान पान की वज़ा से होते हैं क्योंकि इस उम्र में नौजासिसू पूरी तरह से मा के खाने पर निर्बर होता है अब अगर मैं बात करूं इसके लक्षडों की बारे में तो इसमें आपको अपने बच्चों के चहरे पर हाथ पैर या पूरे सरीर में लाल रंग के दाने दिखते हैं जिसे देखकर आपको चिंतित या परसान होने की बिल्कुल भी ज़रत नहीं है यह बहुत ही आम होते हैं और कुछ दिनों में अपने आप चले जाते हैं पर अगर आपको लग रहा है कि बच्चों में दाने बहुत जादा हैं और वह आसानी से नहीं जा रहे हैं तो आप इसके लिए आयरवेदि कि दवा आपको इसके लिए लेनी चाहिए इसके लिए आप अपनें बच्चे को हैद्रा खंड की 500 मिलीग्राम मात्रा और गिलोय सत्व की 75 मिलीग्राम मात्रा को सहर में मिलाकर दे सकते हैं इसके अलावा you aren't in the company को खादिरा रिष्ट भी बच्चे को सारी वाद्या रिष्ट देनी चाहिए इसके अलावा लक्षादी कैर टैलम को उप्योग आप अपने बच्चे के सिर्व और सरीर पे लगाने में कर सकते हैं यह भी दाने को दूर करने में पूरी तरह से मददगर साबित होई है इसके अलावा आप चाहे तो अपने बच्चे पर चेंप रुप्यादी कैर टैलम को उप्योग भी कर सकते हैं यह दाने का उप्चार करती है वा उन्हें आने से भी रोकती है पर ध्यान दें कभी भी इस तेल को लगाने के बाद बच्चे को ठंडे पानी से ना नहलाएं अब इसके अलावा आपको कुछ बाते ध्यान लखने की भी जिरूरत हैं जैसे की बच्चों की सफाई का खासतोर से ध्यान लखें उन्हें हमेशा नहलाएं अगर आपका बच्चा ज्यादा कमजोर है तो उसे गीले कपले से पोच दें और उसके वस्तर रोज बदलें इसके अलावा बच्चों में कभी भी कैमिकल वाले प्रोड़क का उप्योग ना करें बच्चे के सरी या तोचा को कभी भी तौलिया से रगड़कर ना पोचें उनके दाने को कभी भी ना छुएं ना नोचें इसके अलावा मा के खान पान का मिस्स दान लखें हो सके तो उन्हें ज़्यादा तलब उना बोज़त ना दें मेरे द्वारा बताए गई सभी प्रकार की आयरवेदिक दवा पूरी तरह से सुरक्षित हैं बर फिर भी किसी भी प्रकार की आयरवेदिक दवा को अपने नौजास इस्यों को देने से पहले डॉक्टर से परामस चरूर कर लें आप चाहें तो इसके लिए परम आननद आयरवेदिक के डॉक्टर से भी प्रामस कर सकते हैं परम आननद आयरवेदिक आपको इसकी सुधावित देता है इसके लिए बस आपको डायल करना है 999004674 और इस नंबर पर कॉल करके आप हमारे डॉक्टर से सीधे बात कर सकते हैं इसके अलावा आप चाहें तो हमारी साइट के कंसल्टार डॉक्टर फॉर फ्री पेज़ पर जाकर अपनी समस्या हमारे डॉक्टर को बता सकते हैं अब अगर मैं बात करूं कि मेरे द्वारा बताए गई सभी प्रकार की आयरवेदिक डवा या अगने कोई भी आयरवेदिक डवा को आप मंगाएंगे कहां से तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप इसे परम आनन आयरवेद से मंगा सकते हैं परम आनन्द आयरवेद आपको सभी प्रकार की आयरवेदिक दवा उच्छी दाम वा उच्छ गुलवत्ता के साथ प्रदान करता है परम आनन्द आयरवेद से किसी भी प्रकार की दवा को आउनलाइन मंगाने के लिए हमारी वेबसाइट जो की है www.paramanandairveda.com पर जाएं और अपनी दवा मंगाएं आफ्लाइन मंगाने के लिए आप हमें 999004674 पर कॉल, मैसेज या वच्छब कर सकते हैं इसके अलावा आप चाहें तो हमारी साइट के front page के VIP order form द्वारा हमसे किसी भी प्रकार की आयरवेदिक दवा मंगा सकते हैं यहाँ पर मेरा किसी भी प्रकार का मतलब चाहें वह आयरवेदिक दवा हमारी साइट में पस्तित हो या ना हो हम आपकी order की वी सभी प्रकार की आयरवेदिक दवा आप तक 3-4 दे में पहुचा देंगे और इसके लिए हम आपसे कोई भी extra charge नहीं लेंगे जी हाँ हम देंगे आपको free home delivery की सुविधा और ऐसा करने वाले हम एक मात कमपनी हैं बस इतना ही नहीं हम आपको हर दवा कैमार्पी में 10-15 परसंट तक का डिसकॉन भी उपलब कराते हैं तो अब इंतजार किस पात का परमानन आयरवेद की परम सुविधाओं का लाब उठाएं आयरवेद को अपनी जियों में लाकर अपने अपने बच्चे और अपने परवार की रक्षा करें मेरी आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगियो तो इसे लाइक और सेर करना मत भूलेगा साथी साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा ताकि भवी सुमें मैं आपको आयरवेद और आयरवेदिक दवाईयों से संबंधित और जानकारी देपाओं फिर मिलोंगे एक नई आयर्वेदिक दवा और एक नई स्वास समंधित जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर नाचल है, मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपका कोई भी रेलेटर या कोई भी फ्रेंड आपको किसी आयर्वेदिक औसदी के बारे में बताता है, तो उसे इस्तमाल करने से पहले या खरीदने से पहले एक बार आप अपने जरू लेखने पहले या उसे दोज में लेना है या किस अनुपान के साथ लेना है, ताकि वह जिस बिमारी या जिस समस्या के लिए आप उस और इस्तमाल कर रहे हैं वह पूरी तरीके से अपना असर आपकी सरेर पे दिखा सके और किसी प्रकार से आपको नुकसान न ले लें कि वह और सदी आपकी उस बिमारी के लिए है या नहीं है कई बार ऐसा होता है कि ब्लड प्रेशर या शुगर का मरीज वीडियो तो देख लेता है और बिना डॉक्टर से सलाल लिए वह मैडिसीन इस्तमाल कर लेता है बड़ जरूरी नहीं कि हर मैडिसीन ब्लड प सुवेद पे कॉल करके चिकित्सकी सला ले सकते हैं